हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Villagers concept में। तो दोस्तों आज का जो practice set लेके आया है यह बिहार एसएससी के लिए है, किरण पब्लिकेशन का। और आज हम लोग देखने जा रहे हैं इस बुक का सेट नंबर 19। ठीक है, सेट नंबर 19 जो है आज हम लोग इसका कवर करेंगे। और इस Video से पहले इस बुक का हम लोग 18 मॉडल practice set cover कर चुके हैं। तो अगर आप लोग वो Video नहीं देखे हैं तो इस Video के डिस्क्रिप्शन में उन सारे Video का लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से देख लीजिएगा, या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप लोग उन सारे Video को देख सकते हैं। ठीक है, और रिवीजन के लिए आप लोगों को इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा। हमारे Telegram channel Villagers concept को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से इसका पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा। चैनल पर अगर नए विजिट कर रहे होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बगल में घंटी का निशान होगा उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और Video अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं practice set 19 का यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो यहाँ पे दिया फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से किस निकाय ने रेसिडेक्स नामक प्रथम आधिकारिक आवासीय आवास मूल्य सूचकांक शुरू किया था। सही आंसर हो जाएगा देखिए इसका एनएचबी के द्वारा जो है यह शुरू किया गया था। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए एनएचबी रेजिडेक्स भारत का पहला आधिकारिक आवास मूल्य सूचकांक है जो कि वित्त मंत्रालय के मार्गदर्शन पर किए गए राष्ट्रीय आवास बैंक की एक पहल थी। तो ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और देखिए इसमें कह रहा है कि निम्न में से किस फसल की खेती भारत के माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा निषिद्ध है। सही आंसर हो जाएगा देखिए इसका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा लाइथायरस, जो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, खेसरी नहीं यहाँ पे खेसारी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे खेसारी हो जाएगा फ्रेंड्स, खेसारी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे कह रहा है इसमें कि हिमनद का पिघलना सागर का जल स्तर बढ़ने से जुड़ी हुई एक सामान्य घटना है। हिमनद अधिकतर पाए जाते हैं कहाँ पे? सही है देखिए यह उत्तरी ध्रुव में पाए जाते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में कह रहा है कि आनंदवन स्थापित करने के लिए कौन विख्यात है। सही आंसर है देखिए बाबा आमटे। बाबा आमटे के द्वारा जो है आनंदवन स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए आनंदवन आश्रम जो है यह महाराष्ट्र के चंद्रपुर शहर में स्थित है। कहाँ है? महाराष्ट्र के चंद्रपुर शहर में, और यह बाबा बाबा आमटे के द्वारा जो है स्थापित किया गया। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इसमें कह रहा है कि अधिकतम ऊंचाई वाला असैनिक विमानपत्तन इनमें से कौन सा है? सही है देखिए चीन में। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अधिकतम ऊंचाई वाला असैनिक विमानपत्तन है चीन में। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कह रहा है इसमें कि भारतीय संविधान का अभिरक्षक कौन है? सही है भारत का मुख्य न्यायाधीश। भारत का मुख्य न्यायाधीश जो है भारतीय संविधान का अभिरक्षक। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन है और इसमें कह रहा है कि ग्रीन पार्क स्टेडियम है कहाँ पे?
देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार हो जाएगा। ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है यह उत्तर प्रदेश के कानपुर में स्थित है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए क्वेश्चन नंबर एट जो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि रॉलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू किया गया था? सही है, लॉर्ड चेम्सफोर्ड के काल काल में जो है यह लागू किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में नाइन नंबर में कि पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? सही है, देखिए आंध्र प्रदेश और राजस्थान में पंचायती राज प्रणाली जो है सबसे पहले आंध्र प्रदेश और राजस्थान राज्य में जो है लागू किया गया था। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि मानव पर्यावरण सम्मेलन 1972 हुआ था कहाँ पे? सही है, स्टॉकहोम में हुआ था। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे कि स्वर्ण मुख्यतः संबंधित है। सही आंसर हो जाएगा देखिए इसका ऑप्शन नंबर तीन अंतर्राष्ट्रीय बाजार से। स्वर्ण जो है मुख्यतः संबंधित होता है अंतर्राष्ट्रीय बाजार से। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि द्विपक्षीय एकाधिकार किस बाजार स्थिति को दर्शाता है? तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, एक विक्रेता और एक क्रेता। ठीक है, एक विक्रेता और एक क्रेता, ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए कह रहा है इसमें कि कौन सा अर्थशास्त्री यह मानता था कि बेरोजगारी असंभव है और यह कि किसी भी उतार चढ़ाव का सामना करने के लिए बाजार तंत्र की एक अंतर्निर्मित नियामक प्रणाली होती है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा यहाँ पे जे बी से। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? सही है, देखिए कैबिनेट मिशन के कहने पे। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हो जाएगा। और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि राज्य का एक अनिवार्य तत्व निम्न में से कौन सा है? सही है, ये सभी यानी कि प्रभुसत्ता, शासन, राज्य क्षेत्र, ये सभी के सभी जो है राज्य का एक अनिवार्य तत्व है। तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि चौवालीसवें संशोधन के अंतर्गत कौन सा विधिक अधिकार बन गया है? सही है, देखिए जो जो संपत्ति का अधिकार है, यह चौवालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में, इसके बाद संपत्ति के अधिकार को क्या कर दिया गया, विधिक अधिकार बना दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संपत्ति मूल अधिकार नहीं रहा? सही है, देखिए चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था सत्य परम तत्व है और वह ईश्वर है? सही है, मोहनदास करमचंद गांधी ने। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन सी जनजाति ताना भगत आंदोलन के साथ जुड़ी हुई है?
सही है उराओन, ठीक है, उराओन जनजाति जो है यह ताना भगत आंदोलन के साथ जुड़ी है, उराओन जनजाति। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि नौजवान भारत सभा किसने स्थापित की थी? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा सरदार भगत सिंह। सरदार भगत सिंह के द्वारा जो है नौजवान भारत सभा की स्थापना की गई थी। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन हो जाएगा फ्रेंड्स। कह रहा है इस क्वेश्चन में कि 1921 में नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेज किसके द्वारा आरंभ किया गया था? सही है, देखिए ड्यूक ऑफ कन्नौट के द्वारा जो है यह आरंभ किया गया था। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू हो जाएगा फ्रेंड्स। और देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि बुद्ध, धम्म और संघ मिलकर कहलाते हैं क्या? सही है, देखिए यह त्रिरत्न कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि लिच्छवी दौहित्र किसे कहते हैं? सही है, देखिए समुद्रगुप्त को लिच्छवी दौहित्र भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और इनके पिता जो है चंद्रगुप्त ने लिच्छवी गणराज्य की राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया था, ये भी याद रखें। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, देखिए इसमें कह रहा है कि किस पर्वतीय स्थल को सतपुरा की रानी कहते हैं? सही है, देखिए पंचमढ़ी को, पंचमढ़ी को सतपुरा की रानी भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ पे 25 नंबर कह रहा है कि कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और कलकत्ता को मथुरा और वाराणसी के रास्ते से जोड़ता है? वह कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि एनएच है? सही है, देखिए यह एनएच है एनएच टू, ठीक है, नेशनल हाईवे टू है जो कि दिल्ली और कलकत्ता को मथुरा और वाराणसी के रास्ते से जोड़ता है। ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा फ्रेंड्स। कह रहा है इस क्वेश्चन में कि वह देश कौन सा है जिसमें ड्रिप सिंचाई का प्रयोग अधिक कुशलता से किया जाता है? सही हो जाएगा देखिए इजराइल। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए ड्रिप सिंचाई को प्रचलित करने का श्रेय इजराइल और दक्षिण अफ्रीका जैसे देशों को दिया जाता है। इजराइल ने ड्रिप सिंचाई को प्रभावी और कुशलपूर्वक रूप से अपनाकर अस्थायी और विश्वसनीय कृषि उत्पादन प्राप्त किया है। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और देखिए इसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन सी एक संकटापन्न जाति है? सही आंसर हो जाएगा देखिए इसका गंगा डॉल्फिन। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। इसमें कह रहा है कि निम्न मानव निर्मित विपदाओं में कौन सी सामाजिक रूप से प्रेरित है? सही हो जाएगा देखिए इसका यहाँ पे गृहदाह। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। इसमें कह रहा है कि रेडियो संचार में प्रेषण एंटेना द्वारा उत्सर्जित संकेत प्रतिबिंबित होते हैं।
सही है, देखिए आयन मंडल पर होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन सार्क सदस्य नहीं है? सार्क का सदस्य देश इनमें से कौन सा नहीं है? सही है, देखिए थाईलैंड जो है यह सार्क का सदस्य देश नहीं है। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। उसके बाद चलिए अब देखते हैं, आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और देखिए इसमें कह रहा है कि सूची वन का सूची टू से मिलान कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। एक तरफ ताम्रपाषाण युगीन स्थल और दूसरे तरफ ताम्रपाषाण युगीन सभ्यता स्थलों की नदियां दिया हुआ और इसको क्या करना है, सही मिलान करना है। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे दो हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। एक का फोर हो जाएगा। देखिए ये जो आहार स्थल है ये क्या है, बनास नदी। उसके बाद देखिए बी का थ्री हो जाएगा यानी कायथा जो है यह काली सिंध, और उसके बाद सी का वन हो जाएगा यानी कि स्वालदा जो है यह ताप्ती नदी हो जाएगा और मालवा नर्मदा नदी हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी दो जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी टू दिया हुआ कह रहा है इसमें कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? सही है, देखिए यूनेस्को का मुख्यालय फ्रांस पेरिस में। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि प्रसिद्ध पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश किसने लिखा था? सही है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा जो है लिखा गया है, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर हो जाएगा और इसमें कह रहा है कि राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस उपन्यास में शामिल है? सही है, देखिए यह आनंद मठ उपन्यास में शामिल, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय पक्षी है? सही है, देखिए मोर जो है भारत का राष्ट्रीय पक्षी, ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे कि भारत का चावल भंडार किस राज्य को कहते हैं? सही आंसर हो जाएगा देखिए आंध्र प्रदेश को। आंध्र प्रदेश को भारत का चावल भंडार कहा जाता है। ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर चार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे थर्टी सेवन नंबर, और इसमें कह रहा है कि सदाकत आश्रम कहाँ स्थित है? सदाकत आश्रम कहाँ स्थित है? सही आंसर है देखिए पटना में। सदाकत आश्रम कहाँ स्थित है? पटना में स्थित है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, इसमें कह रहा है कि कौन से बौद्ध स्थल में पत्थर से तराशे शिल्प नहीं है? कौन से बौद्ध स्थल में? आइए इसका ऑप्शन देख लेते हैं यहाँ पे थर्टी एट का। देखिए चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे नागार्जुन कोंडा में, ठीक है, नागार्जुन कोंडा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि भारत की संसद में होते हैं, भारत की संसद में होते हैं, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, लोकसभा, राज्यसभा और भारत के राष्ट्रपति। भारत की संसद में कौन कौन होते हैं? तो लोकसभा होते हैं, राज्यसभा होते हैं और भारत के राष्ट्रपति शामिल होते हैं। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि श्रीमती प्रतिभा पाटिल से पहले भारत के राष्ट्रपति कौन थे?
सही हो जाएगा देखिए doctor A P J Abdul Kalam. Doctor A P J Abdul Kalam जो है श्रीमती प्रतिभा पाटिल से पहले भारत के राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फॉरवर्ड ब्लॉक किस वर्ष में सुभाष चंद्र बोस द्वारा स्थापित किया गया था, यानी फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए सही आंसर हो जाएगा इसका उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 42, और इसमें कह रहा है कि हमारे संविधान का अनुच्छेद 14 किससे संबंधित है? सही है, देखिए कानून के समक्ष समानता से संबंधित है संविधान अनुच्छेद 14, ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन, और इसमें कह रहा है कि निम्न में कौन सी एक याचिका नहीं है? निम्न में कौन सी एक याचिका नहीं है? सही हो जाएगा देखिए इसका यहाँ पे जो फटकार लिखा हुआ है रेप्रीमैंड, यह जो है एक याचिका नहीं है। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे दिया हुआ है कि किसने हर्षवर्धन को पराजित किया? सही है इसका पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हराया था। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए चालुक्य वंश के शासक पुलकेशिन द्वितीय ने 638 ईस्वी में नर्मदा नदी के तट पर हर्षवर्धन सेना को पराजित किया था। कब पराजित किया था? 638 ईस्वी, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, और कहाँ पे? तो नर्मदा नदी के तट पे। ठीक है, नर्मदा नदी के तट पे, ये भी याद रखना फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 45 दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि बिहार राज्य के मिथिला क्षेत्र का वह प्रसिद्ध विद्वान जिसने मीमांसा एवं वेदांत दर्शन के प्रति उल्लेखनीय योगदान दिया था। आइए इसका ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, मंडन मिश्र। ठीक है, कौन है? मंडन मिश्र। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। मंडन मिश्र बिहार के मिथिला क्षेत्र के निवासी थे और मीमांसा एवं वेदांत दर्शन के ज्ञाता थे। माना जाता है कि शंकराचार्य से इनका शास्त्रार्थ हुआ था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे फोर्टी सिक्स नंबर फ्रेंड्स, और देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या लगभग कितनी है? सही है लगभग 121 करोड़। ठीक है, 2011 की जनगणना के अनुसार बात हो रहा है यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हीराकुंड का संबंध इससे है। सही है, देखिए ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा महानदी। ठीक है, देखिए हीराकुंड बांध जो है ओडिशा के संबलपुर के पास महानदी नदी पर बनाया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका संबंध किससे हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा महानदी से। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे 48 नंबर, और कह रहा है इसमें कि बिहार राज्य के प्रथम हरिजन मुख्यमंत्री कौन थे? सही है भोला प्रसाद शास्त्री। ठीक है, भोला प्रसाद शास्त्री जो है बिहार राज्य के प्रथम हरिजन मुख्यमंत्री। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, देखिए क्वेश्चन नंबर 49 में कह रहा है कि भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम अल्पसंख्यक आयोग को वैधानिक अधिकार प्रदान किया गया?
सही है, देखिए बिहार राज्य में। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में फ्रेंड्स कि निम्न में से किसे भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुना गया? सही है, नीलम संजीवा रेड्डी को। नीलम संजीवा रेड्डी को जो है भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुना गया था। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे फिफ्टी वन नंबर, और इसमें कह रहा है कि टेलीविजन के रिमोट कंट्रोल में प्रयुक्त विद्युत चुंबकीय तरंगें कैसी होती है? सही है, देखिए यह अवरक्त किरणें होती है, अव्यक्त अवरक्त तरंगें होती है। ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि स्वचालित वाहनों के रेडिएटर में प्रतिहिम के रूप में किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए इसमें मेथिल अल्कोहल और एच टू ओ यानी कि जल का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि हाइड्रोलिक प्रेस में किसका उपयोग होता है? तो आइए पहले सबसे पहले इसका ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, चार ऑप्शन देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक पास्कल नियम। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि वीमा M L T power minus two किसके अनु अनुरूप है? सही है, देखिए बल के अनुरूप है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि क्या घटित होने पर सहज परिवर्तन होता है? क्या घटित होने पर? सही है, देखिए इसका ऑप्शन नंबर दो मुक्त ऊर्जा में कमी होने पर। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन सा गैर चुंबकीय पदार्थ है? कौन सा गैर चुंबकीय पदार्थ है? सही है, देखिए तांबा। तांबा जो है यह एक गैर चुंबकीय पदार्थ है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए इसमें, जब कोई दौड़ती हुई कार अचानक रुक जाती है तो यात्री आगे की ओर क्यों झुक जाते हैं? तो देखिए इसका रीजन है गति के जड़त्व के नियम से। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, इसमें कह रहा है कि K four N I C N four में निकेल का ऑक्सीकरण संख्या क्या है? सही है, देखिए ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा शून्य। इसमें निकल का जो ऑक्सीकरण संख्या होगा वह शून्य होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि लोहे में जंग लगना क्या है? सही है, विद्युत रसायन परिवर्तन। विद्युत रसायन परिवर्तन होता है लोहे में जंग लगना। ऑप्शन नंबर दो इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, देखिए इसमें कह रहा है कि रेडियोधर्मी तत्व किसका उत्सर्जन करते हैं? सही है, अल्फा बीटा तथा गामा के विकिरण का। ठीक है, अल्फा बीटा तथा गामा के विकिरण का उत्सर्जन करते हैं रेडियोधर्मी तत्व। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे कह रहा है इसमें कि क्रूड ऑयल को कभी-कभी मधुर क्यों कहा जाता है? देखिए दो ऑप्शन इसका इधर दिया हुआ है, यह शर्करा को घुलने से स्वाद में मधुर होता है। दो में है कि यह सल्फर का अंश कम होने से क-, कुछ मधुर होता है। दो ऑप्शन इसका इधर और दिया हुआ है यहाँ पर फ्रेंड्स देख लीजिए, यह कम अम्लीय होता है ऑप्शन नंबर तीन में है, और चार में है कि यह कम क्षारीय होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो ऑप्शन नंबर दो ही हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ है कि यह सल्फर का अंश, यह सल्फर का अंश कम होने से कुछ मधुर होता है, ये ऑप्शन नंबर दो जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे 62 हो जाएगा। और देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि जैविक अपशिष्टों से पौधों के आसपास की मिट्टी को ढकने के लिए निम्नलिखित में से किन पद्धतियों का उपयोग किया जाता है। नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए सही उत्तर चुने। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, यानी केवल दो हो जाएगा क्या, ठीक है। पलवारना जिसको कहा जाता है मल्चिंग, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि आणविक कक्षा का अभिविन्यास अभिन्यास किससे नियंत्रित होता है। आणविक कक्षा का अभिन्यास किससे नियंत्रित होता है। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा चुंबकीय क्वांटम संख्या से, ठीक है, चुंबकीय क्वांटम संख्या से, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इसमें कि मिथाइलेटेड स्पिरिट एक मिश्रण है किसका। सही है, देखिए यह मिश्रण है मिथाइल एल्कोहल और इथाइल एल्कोहल का, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें कह रहा है कि पशुओं में हीमोग्लोबिन के सदृश पौधों में कौन सा अणु होता है। सही है, देखिए इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें कह रहा है कि शीत संवेदी पादपों की झिल्ली लिपिड में क्या होता है। सही है, देखिए देखिए इसमें उच्च अनुपात में असंतृप्त वसा अम्ल पाया जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें कि करक्यूमिक किससे पृथक किया जाता है। सही है, देखिए यह हल्दी से पृथक किया जाता है, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। करक्यूमिक हल्दी में पाया जाने वाला जो है फिनोलिक यौगिक होता है जो कैंसरग्रस्त उत्तकों के मरम्मत में सहायक होता है और इसी यौगिक तत्व के कारण हल्दी का रंग पीला होता है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 68 हो जाएगा फ्रेंड्स। कह रहा है इसमें कि जिस प्रक्रिया के माध्यम से अतिरिक्त प्रकाश ऊर्जा प्रकाश संश्लेषण में छितरा जाती है उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं। सही है, देखिए उस प्रक्रिया को समन कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है, समन कहा जाता है। समन उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसे अवशोषित प्रकाश ऊर्जा का अपव्यय होता है और जो फोटोकेमी फोटोकेमिस्ट्री में हिस्सा नहीं लेता है, ठीक है। तो इस प्रक्रिया में क्लोरोफिल का समन होता है, तो ऑप्शन नंबर एक जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि पौधे किसकी अधिकता के कारण मुरझाने लगते हैं। सही है, वाष्पोत्सर्जन के कारण, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए आमतौर पर वाष्पीकरण या वाष्पोत्सर्जन से पौधों में पानी की कमी हो जाती है जिससे उनकी पूरी संरचना झुक जाती है और इस पौधों का मुरझाना और इसे पौधों का मुरझाना कहा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि जिप्सम का उपयोग किसके सुधार के लिए किया जाता है। सही है, पॉडसॉल के सुधार के लिए, ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और देखिए इसमें क्या रहा है कि सेलुलोज भित्ति किसके सेलों में पाई जाती है। सही है, देखिए पौधे के सेलों में जो है यह पाई जाती है, ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इसमें कह रहा है कि पल्सर होते हैं। सही है, पल्सर जो है यह तेजी से घूमने वाले तारे होते हैं, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, देखिए इसमें कह रहा है कि विषुवत रेखा है।
सही है, उत्तर और दक्षिण ध्रुवों के बीचों बीच पृथ्वी के गिर्द घूमने वाली काल्पनिक रेखा। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि चंद्रमा के पिछले पार्श्व की फोटो ली थी किसने? सही है, लूना तृतीय ने लिया था। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए चार अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित लूना थ्री पहला अंतरिक्ष यान था जिसने चंद्रमा के उस पृष्ठ क्षेत्र के चित्र भेजे जो पृथ्वी से दिखाई नहीं देते थे। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए कह रहा है इसमें कि एच टी एम एल में टैग इसमें किसमें पर, परिबद्ध कुंजी शब्दों के बने होते हैं? सही है, देखिए इसका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, कोणीय कोणीय कोष्ठक हो जाएगा इसका, ठीक है, कोणीय कोष्ठक जो है इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये था आज का सेशन और आज हम लोग देखे हैं किरण पब्लिकेशन का जो अभी हम लोग मॉडल practice set कवर कर रहे हैं बिहार एसएससी के लिए। तो आज हम लोग देखे हैं इस सेट का, इस बुक का उन्नीसवां मॉडल practice set, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन भी आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा और एक बार कमेंट्स करके आप लोग जरूर बताइएगा इसमें से टोटल आप लोग कितना क्वेश्चन सही कर पाए। और इसका मैथ और रीजनिंग का जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स वो हमारे Telegram channel villagers concept को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से इसका पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।